सब्स्ट्राइब के लाल वाले बटन को दबाके बैल आइकन को दबाईए और मेरे वीडियो के निटिफिकेशन दोस्तों सबसे पहले पाईए तो लोग दोस्तों कैसे हैं आप मैं हूव वेक्सिंग और दोस्तों टेक्नो वेक्सर के एक और वीडियो में आपका स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं Realme के बारे में बहुत सारे प्रामेसिंग फोन्स ने रबाउट चार फोन्स निकाल चुके हैं इसी के बारे में बात करेंगे और भी कुछ कमाल की खबरे आ रही हैं डिसेंबर में एक स्मार्ठफोन लाउंच होने वाला है Realme का उसी के बारे में बात करेंगे हम लोग इस वीडियो में तो जार डाइम भी इस करते नहीं, वीडियो पसंदा तो लाइक कमेंड और शेर कर देना, नहीं पसंदा तो अनलाइक करके मुझे पताना क्यों नहीं पसंदा दोस्तों, चलते हैं सीधे वीडियो के तरफ, let's get started. अजए सेफों रेल्मी के हिस्टिकी बात करें तो बहुत पुराएं नहीं हैं, मै अई थी गमपनी, रियल्मी 1 के साथ, और कितने महीनों हुआ यार, चार पांच, पांच महीने, छे महीने, पांच छे महीनों मे इन लोगो ने ऐसा काम कर दिया है, दोस्तों, चार स्मार्ट फ और दोस्तों कमाल के और हर एक फोन ने किया कमाल दोस्तों अपने प्राइज रेंज के इससाब से अगर आप देखोगे तो और हमारे expectation बढ़ गए, बहुत ज़ादा बढ़ गए इस phone से पहले Redmi के phone से शौमी के बहुत अच्छे phone से तो आईलके फहनी अच्छा आदे हैं यहीं सैट लिया था बहुत सारे फहने कंबगिक किया उसके पिर मोटो सरे स्मार्टफोन अच्छा करने लग जब से रिएमी स्टार्ट किया यह चांट का है تم अच्छे कर रहा है तो हमनेgan a और अभी जो सेल आया था चार-पास दिन का अगर आपको या दो Amazon का और उस Flipkart का और बहुत सारे ब्रैंड्स का उसमें Realme ने एक मिलियन युनिट बेचा था सिर्फ चार दिन के अंदर सारे चारों मिला कर एक मिलियन मतलब दस लाख होता है दोस्तों बाकी और भी स्मार्टफोन ब्रैंड्स है वो भी बेचते हैं उसमें एक लाख युनिट बेचना मतलब कमाल की बात है अब थोड़े प्रॉब्लम्स होने लगे है क्योंकि कुछ प्रॉमिसेस पहले हुए थे अब वो प्रॉमिसेस मुझे इसा लग रहा है टूटेंगे क्योंकि रियल्मी ने कहा था कि नेक्स स्मार्टफोन हमारा रियल्मी 3 सबसे पहले माधव सेट ने एक प्रॉमिस किया था सबसे कि हम रियल्मी 5 तक काम कर रहे है जो कि मार्च एंड तक 2019 के मार्च एंड तक 500 स्मार्टफोन लाँच हो जाएंगे लेकिन अभी रिसेंड में क्या हुआ कि कुछ ऐसे न्यूज आए है अभी माधव सेट ने कहा है कि रियल्मी 3 पे हम काम अभी नहीं कर रहे है और इस साल जो रियल्मी 3 है वो नहीं आएगा और उन्हें यह भी खाए कि डिसेंबर में एक स्मार्टफोन आएगा तो डिसेंबर में जो स्मार्टफोन आएगा कौन सा होगा इस पर आप इशूज होने लगे है क्योंकि रियल्मी 3 या इस सीरीज का फोन नहीं होगा अब मुझे लग रहा है कि क्योंकि रिसेंड में अभी अगर आप देखोगे तो इंडियन मोबाइल कॉंगर्स जो हो रहा है उसमें दोस्तों सॉरी उसमें दोस्तों उन लोगों एक मीडिया टिक ने पी 70 जो प्रोसेसर है उसको इन्वेल किया उन लोगों ने और बहुत अच्छा प्रोसेसर है अगर आप टक्कर की बात करोगे तो यह टकर देता है स्नैट्रगन के 670 को अगर आप वह जाद हो वह प्रोसेसर और कमाल का प्रोसेसर है यह अपमिट रेंज का प्रोसेसर है यह सेमी फ्लेक्षिए आप कह सकते हो यह 660 से भी ज्यादा अच्छा है 10 अनुमीटर टेक्नॉलजी पर बेस्ड है उसके उलट अगर आप लिए वी आपको देखने को नहीं मिलेगा इसका जो अंतुतू स्कोर्स आया है दोस्तों वह है 156,000 देड़ लाक के उपर यानि 660 से ज्यादा है 660 का 140 146 था इसका 156 आया है अब वो तो स्मार्ट फोन आएंगे उसके बाद चेक करेंगे तो हमको पता चलेगा ब्रेंड्स और जो प्रोसेसर चिप्सेट पी जो कमपनी होती है दोस्तों वो लोग अपने हसाब से बताते हैं जो भी चीज़े हो अब इस प्रोसेसर के बारे म P70 की बात नहीं करें हम लोग बात करें हैं Realme की तो Realme जो है दोस्तों दैबोर नहीं करती है Realme जो दोस्तों उसने प्रोमिस किया है कि December में उसका स्मार्ट फोन आएगा वो वह स्मार्ट फोन आएगा Helio P70 चिपसेट के ऊपर और वोल्ड़ का पहला स्मार्ट फोन होगा जो Helio P70 के उपर आएगा तो Helio P70 और बजट का अगर आप देख लो तो ये 20,000 के नीचे स्मार्टफोन होने के चांसेस बहुत तम है चलो बहुत कुशिश करके अगर Realme ने अच्छा किया जैसे पहले करते आ रहा है अच्छा करके उन्होंने उसके स्मार्टफोन का प्राइज नीचे रख भी लिया तो भी अठ्रा, उनिस, 20,000 से नीचे नहीं होने वाला है 20,000 मुझे नियागता ये थोड़ा फ्लैक्शिप लेवल, प्रीमियम लेवल का स्मार्टफोन होगा और जो मादव सेट ने पहले प्रामिस किया था कि वो जो 5 स्मार्टफोन पे काम कर रहे है 3, 4, 5 माज से पहले वाले और उनके कोई भी स्मार्टफोन 20,000 से उपर नहीं जाएंगे तो वो प्रामिस का क्या होगा? वहीं सोच रहा हूं मैं अगर नीचे रख लेते हो तो बहुत अच्छी बात है और नहीं रख बात है तो फिर उस प्रामिस का क्या होगा? क्योंकि अभी मादव सेट ने वर्ल मोबाइल कॉंगरस में इंडियर मोबाइल कॉंगरस में ये बात कही थी कि वह अभी फिलहाल Realme 3 या Realme 3 Pro पे काम नहीं करें December से पहले जो स्मार्टफोन आएगा वो अलग सीरीज का होगा कोई अलग सीरीज स्टार्ट करने वाले हो लोग जैसे Realme 7 आया था बैसे ही अलग कोई सीरीज प्रीमियम स्मार्टफोन में होगा तो क्या प्राइज होगा क्या होगा अपडेट अभी Realme 3 और Realme 3 Pro पे कोई नहीं आया है अभी तक बात चल रही थी कि आयेगा लेकिन इशू यह हो गया कि उसको कैंसल कर दिया है वह सकता है 2019 स्मार्टफोन आजाए लेकिन डिसेंबर में जो स्मार्टफोन आने वाला है उसका वेड़ बहुत सारे लोग कर रहे है देखते है कौन सा वाला होता है एक कम प्राइज वाला अगर आपको फ्लैक्शिक तो नहीं हो सकता फ्लैक्शिक पे लिए आपको स्नाप्रेगन का 845 या 855 प्रोसेसर यूज करना होगा फ्लैक्शिक तो नहीं होगा प्रीमियम लेवल का हो सकता है पचीस बीस से पचीज़र के बीच में जिसका और सारे स्पेसिफिकेशन अच्छे हो जैसे आपको इंडिस्प्लेश फिंग बहुत बद्दा लगता है और दूसरा रियल्मी का जो पहले वाले स्मार्टफोन के अगर बात करें तो उसके कैमरास के इशू थे रियल्वी 2 प्रो में अच्छा किया थो लोग है रियर कैमरा के साथ बट फ्रंक कैमरा स्टिल बहुत ज्यादा ऐसा लगता है कि बहुत ज् इशू नहीं है थोड़ा से बैटरी अगर ज्यादा दे तो अच्छा हो जाएगा ये चीज में तो जो भी नया स्मार्टफोन आने वाला है उनका हम लोग मैं ऐसा एक्सपेक कर रहा हूं कि अच्छा हो इन सब चीजों में थोड़ा सा डीपर्टमें में थोड़ा सा कभी-कभी बहुत सारे बड़े जो एप्लिकेशन होते हैं वो बंद हो जाते हैं हैं अपने आप ही बंद हो जाता है तो कलर हो इसका थोड़ा इशू है उसका थोड़ा कुछ करें मुझे मालूम है एक उपरेटिंग सिस्टम से तुरंथ नया स्मार्टफोन कंपनी है यहां क्या करते हैं डिसमबर में कौन सा स्मार्टफोन आता है 2019 से पहले इसमार्टफोन आएगा इसके लिए मादो सीट ने का है और यही न्यूस है आपके लिए तो कैसा लगा यह वीडियो क्या वीट कर रहा हूं और नया वाली फोन का बहुत जादा वीट कर रहा हूं क्या ले आपना पैसा करना होता है एक्सपेक करता हूं कि जल्दी इतना बड़ा हो जाओं कि वह लोगी मुझे जल्दी जल्दी अन्बॉक्सिंग देंगे कैसा लगा वीडियो सुरू बताईएगा पसंद आया तो लाइक कमेंट और शेर कर देना नहीं पसंद आतो लाइक करके मु जहेंगे